हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Astrology Tips Hindi में। आज इस वीडियो में हम जानेंगे साल 2024 में Jivitputrika Vrat कब है, 24 या फिर 25 सितंबर। जानिए सही तारीख, नहाए खाए कब है, शुभ मुहूर्त और पूजा विधि। व्रत से पहले जरूर देख ले ये वीडियो। दोस्तों, हिंदू धर्म में जितिया व्रत एक महत्वपूर्ण व्रत माना जाता है। यह व्रत हर साल अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि पर मनाया जाता है, जिसे माताएं अपने संतान की सुरक्षा और स्वास्थ्य की कामना के लिए करती हैं। यह व्रत संतान की लंबी आयु, स्वस्थ और खुशहाल जीवन के लिए रखा जाता है, जिसे विशेषकर बिहार, झारखंड और उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में मनाया जाता है। इस दिन जीवित्पुत्रिका की पूजा करने से साधक को मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है और संतान को लंबी आयु का वरदान प्राप्त होता है। Jivitputrika Vrat को हम जितिया व्रत भी कहते हैं और खर जितिया भी कहा जाता है। इस दिन जीमूतवाहन की पूजा की जाती है और निर्जला उपवास रखने का विधान है। जीवित्पुत्रिका का व्रत हर साल अश्विन मास के कृष्ण पक्ष की सप्तमी के दिन नहाए खाए पर रखा जाता है। अष्टमी के दिन जितिया का व्रत रखा जाता है और नवमी के दिन व्रत का पारण किया जाता है। यानी तीन दिनों तक चलने वाले इस व्रत की शुरुआत नहाए खाए के साथ होती है। दूसरे दिन निर्जला व्रत रखा जाता है और तीसरे दिन व्रत का पारण किया जाता है। आज इस वीडियो में हम आपको साल 2024 में Jivitputrika Vrat की तिथि, पूजा का शुभ मुहूर्त, व्रत के पारण और व्रत की पूजा विधि के बारे में बताएंगे। इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल Astrology Tips Hindi में सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। साथ ही बेल आइकन को भी जरूर क्लिक करें। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले जानेंगे इस बार जीवित्पुत्रिका का व्रत कब है। दोस्तों, इस बार 24 सितंबर दिन मंगलवार को नहाए खाए है। 25 सितंबर दिन बुधवार को जितिया व्रत रखा जाएगा। इस दिन पूजा का शुभ मुहूर्त 25 सितंबर की सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर बारह मिनट तक रहेगा। दोस्तों, 25 सितंबर को दोपहर बारह बजकर बारह मिनट से एक बजकर बयालीस मिनट तक राहु काल भी रहेगा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार राहु काल को शुभ नहीं माना जाता, इसलिए इस अवधि में पूजा या कोई भी शुभ कार्य ना करें। जितिया व्रत के पारण की बात करें तो जितिया व्रत का पारण 26 सितंबर दिन गुरुवार के दिन किया जाएगा। व्रत का पारण 26 सितंबर गुरुवार को सूर्योदय के बाद होगा। 26 सितंबर को सूर्योदय छह बजकर बारह मिनट पर होगा। इसके बाद महिलाएं जितिया व्रत का पारण कर सकती हैं। कई जगह पारण के समय चावल, मरुए की रोटी, तोरई, मंडुआ, रागी और नोनी का साग खाने की परंपरा है। जानते हैं Jivitputrika Vrat की पूजा विधि के बारे में। जितिया व्रत रखने वाली महिलाएं इस दिन सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि करें। इसके बाद सूर्य देव की पूजा करें और व्रत का संकल्प लें। अब पूजा स्थल की अच्छे से साफ सफाई करें। अब शालिवाहन राजा के पुत्र धर्मात्मा जीमूतवाहन की कुश निर्मित मूर्ति जल के पात्र में स्थापित करें। अब उनकी धूप दीप आदि से आरती करें और इसके बाद भोग लगाएं। अब मिट्टी या गाय के गोबर से सियार और चील की मूर्ति बनाएं। इन दोनों के मस्तकों पर सिंदूर लगाएं। अब अपने वंश की वृद्धि और निरंतर प्रगति के लिए कामना करें। जितिया व्रत की कथा सुने या फिर पढ़ें और प्रणाम कर संतान की लंबी उम्र की प्रार्थना करें। जितिया व्रत पूजा के दौरान सरसों का तेल भी चढ़ाया जाता है। जितिया पारण के बाद ये तेल बच्चों के सिर पर आशीर्वाद के तौर पर जरूर लगाएं। पारण के दिन सूर्य देव को अर्घ्य देने के बाद पूजा कर शुभ मुहूर्त में व्रत का पारण करें। व्रत पारण के बाद दान आदि जरूर करें। ध्यान रखें कि बिना दान दक्षिणा के कोई भी व्रत फलित नहीं होता।
दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि वीडियो में दी गई जानकारियाँ आपको पसंद आई होंगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करें और अपने विचार हमसे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर करें। आगे के ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के लिए आज ही Astrology Tips Hindi में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।